प्लीज सब्सक्राइब आ यूट्यूब चानल नुकड के भुकड़ के भुकड़ का स्वागत है और आज हम जा रहे दुबारा गोरोवली वहाँ पे एक स्टॉल है शिरी जी गोला गरगे जिनके पास गोला की कई सारी वराइटीज है और उसमें एक स्पेशल गोला होता उन तो लेट्स गोगाइज है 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 हम आए शिरी जी मलाई गोला और इनके पास गोला की कई सारी वराइटीज है जिन में से हम एक ट्राइग करने वाले हमने सुना है कि वह काफी स्पेशल है काफी बेस्ट गोला है और मैं उसको ट्राइग करके आप सार्थ अपना ओपिनियन शेयर करूंगा तो है जिसी कि आप देख सकते हैं हमने जो और दिया वह तैयार हो रहा है उन्होंने जो हमारे गोले को अच्छी तरह आपको निकाल लिया बरफ निकाल लिया गया और फिर उसके अंदर इन्होंने मावा वर दिया है और अब यह मावे को भी बताइब और जादा लोग बरफ डालेंगे फिर उसके अच्छे तरह प्रॉपर एक्दम राउंड शेप में लेकर आया जाएगा फिर राउंड शेप में लाने के बाद उसके पूरा मतलब जो सॉस रहेगा ड्राइफूर्स रहेंगे सब डाल के पूरा रेडी किया जाएगा इसको गाइस जिसलिए आप देख सकते हैं इनोंने फ्लेबर डालना शुरू कर दिया सबसे पहला फ्लेबर रहे यह पाईपल फ्लेबर रहे फिर उसके आद यह ब्लूबैरी डालते है और फीर चाहिए यह मलाई को पुरा कवर मलाई से पुरा कवर किया गया है गोले को पर उसके आधा जिससे आप देख सकते हैं मावे वाला कुलफी डाला गया इसके ओपर पुरा काफी सारी कुलफी रखे गई काफी टंडाउन अलगा पुरा मुह एक्दम फुरीज हो जाएगा इसको काने के बाद और आप इसको पर चोकलेट डाला जा रहे गाए इस पर द्रसिंग की गई एकदम अच्छी तरह से और और आप इसके ओपर ब्राउनी रखे जा रहे ब्राउनी के पीसे करके पूरा एकदम अच्छी तरह से इसको अब आप अब आप और फिर उसका दिया थर्ड फ्लेवर है यह स्टॉबरी जेली इनका जैम बोल सकते आप इसको एक तरह का फिर उसका इन लोगने दुबारा इसको चोकलेट भर दिया गिदम से और अबटोय शुरुआ थे काफी सारी डृशिंगर करने बांगी जैसे कि देक्षासरे ड्राइफ्रूट आला चाहिén कि अवहाई जाला यात फेर फिर पिस्ता भी डालाा गया और है फिर से बटर स्कॉच डाला गया चोड़ा से और से जैडियों ऑद इसे पूरी तरह से इतम भड़ जग जाएगा जैसे पिछले वीडियो में जस चीज चीज की बारीश हो इस बार इसमें मलाई की बारिश हो रही है फिर उसके दुबार ऐसे सॉस्टेज कवर किया गया जैली चौबरी फ्लेबर है तो यह मैंगो फ्लेवर डाला गया था इसमें और यह मिल्कमेड जिससे मतलब पुरा कवर किया जा रहा है ताकि थोड़ा एक अच्छा लेयर बने मि तो फिर उसके और ड्राइफ्रूट्स गाइस उसके अदब काजू फिर उसके बाद थोड़ा सा शुगर क्रिस्टल डाला गया है जो की काफी कॉलर्फूल भी दिखने में और फिर उसके आजू साइट साइट से जेली रख दी गई है इसके अंदर अब बार आज तो चीपस की अगले जारे और फिर उसके थोड़ा सा क्रीम डाला गया ता फ्रेश क्रीम ताकि थोड़ा सा क्रीमी टैक्सर भी आए गोले के अंदर पिर उसके आद ये ग्रीन एपल का जूस दाला गया हलका सा और ये फिर से स्टाबरी फ्लेबर डाले गई है और ये जो है ये बटर स्कॉच फ्लेबर है इसे ब्लू वेरी मत समझे है गाइज बटर स्कॉच फ्लेबर है ये फिर उसके पर डाक सॉंकेट स्प्रेंकल किया गया है और फिर उपर एकदम अच्छा दिखने के लिए खूप सर दिखने के लिए चोटी सी चेरी तो है गाइज हमने ओर्डर किया है स्पेशल श्रीजी गोला जिसी इसमें साथ तरह के सॉस मिलते है आपको और कही तरही टॉपिंग से उपर और आप जैसे कि देख सकते हैं एक तरह से ऐसा लाग रहा है कि भरप में धकावा मॉंटेने और मैं इसको टेस्ट करना है मुझ अब का बोलुज गूरे के वारे मैं इसमें अब बड़ा जो ना मुं में थंडापन आने के साथ साथ इतने सारे फ्लेवर मिक्स हो के हारे ना आप समय दीजे एक तरह से ना एक चीज में आपको कही तरह के फ्लेबर की डिसकवरी हो जाएगी इसमें चॉकलेट तो डाइफ अलगी चीज है तो है गाइस हमने जो गोला है और मैं सच बोलता हूं मेरे लाइव को बेस्ट गोला था मैं और जब खाया तो मेरे मुझ के अंदना प्लेवर का बूम-बाम हो गया तो आज के लिए इतना ही अभी तो हमारा पैकप का टाइम हो चुका है तो अभी मैं जा र झाल झाल